जिन भी स्टूडेंट्स का JEE Mains 2023 का फर्स्ट अटेम्प्ट हो चुका है उनके लिए ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये वीडियो ऐसा नहीं है कि आपको डराने के लिए बनाया जा रहा है, बल्कि ये वीडियो आपको जगाने के लिए जरूरत है, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट्स जो है ये चीज हल्के में ले रहे हैं कि ठीक है यार फर्स्ट अटेम्प्ट उतना अच्छा नहीं गया, सेकंड अटेम्प्ट में बढ़िया कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे यार आपको समझना होगा कि आपने अगर अपनी गलतियों को नहीं सुधारा तो आप शायद सेकंड अटेम्प्ट में भी उतना अच्छा स्कोर नहीं ला पाओ। देखो यहाँ पे जो पॉइंट्स हम डिस्कस करने वाले हैं वो आपके सामने हैं। सबसे पहले तो आपको ये पॉइंट थोड़ा अच्छे से समझना पड़ेगा कि आपके लिए जो है एक अच्छे परसेंटाइल सेकंड अटेम्प्ट में लाना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। कई स्टूडेंट सोचते हैं कि अभी जो है हम सेकंड अटेम्प्ट तक अपना स्कोर थोड़ा 30-40 नंबर बढ़ा लेंगे तो उससे हमारे एक अच्छे परसेंटाइल बन जाएंगे, लेकिन वो 30 टू 40 मार्क्स जो है ना वो इतना ज्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं करते। मैं आपको जो है ये एक्चुअल डेटा के थ्रू बताऊंगा। और ये भी चीज समझनी होगी कि क्या आप जो है सेकेंड अटेम्प्ट में अब एक अच्छा परसेंटाइल ला सकते हो, गिवन that कि अगर आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में एक अच्छा परसेंटाइल नहीं बन पाया, तो ये चीज पे भी हम डिस्कशन करेंगे। और आपको फर्स्ट अटेम्प्ट से क्या-क्या चीजें सीखनी चाहिए, क्योंकि मेरे हिसाब से अभी तक हमारे इतने पेपर्स हो गए हैं ताकि आपको ये चीज पता चल पाए कि फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स में क्या गलतियों को नहीं दोहराना है और किन सोर्सेज को हमें रेफर करना चाहिए ताकि आपका सेकेंड अटेम्प्ट में एक अच्छा स्कोर बन पाए। तो यहाँ पे सबसे पहला जो है हम 2022 का डेटा मैं आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि हर एक परसेंटाइल आपके 99, 98 से लेकर 90 परसेंटाइल जून शिफ्ट और जुलाई शिफ्ट जो कि 2022 में हुई थी, उनका एवरेज का कंपैरिजन यहाँ पे हुआ है। तो यहाँ पे क्लियरली देखो कि आपकी जो जून शिफ्ट में जून शिफ्ट थी वहां पे आपका 184 पे जो है 99 परसेंटाइल बन रहा था, लेकिन जुलाई शिफ्ट में ये स्कोर बढ़ के आपका जो है 193 हो गया था। तो ये एवरेज स्कोर की मैं बात कर रहा हूँ, जितनी भी शिफ्ट हुई थी ना उसका अगर हम एवरेज ले तो कहीं ना कहीं हमें इसके आसपास मिलता है। तो ये आपका पिछले साल का डेटा है। तो टोटल जंप कितना हुआ था, 9 मार्क्स का। चलो ये चीज हो गई। 99 परसेंटाइल के लिए आपको जो है कम से कम 9 मार्क का जंप दिखाना था, तभी आप जो है उतने के आसपास परसेंटाइल ला पाते। लेकिन जैसे जैसे आप नीचे आते जाओगे ना ये डिफरेंस जो है बड़ा होते जाता है। तो कई स्टूडेंट सोचते हैं ना कि अभी ठीक है जो हमने गलतियां की उससे अगर हमने 20-30 नंबर बढ़ा लिए तो हमारे परसेंटाइल काफी बेहतर हो जाएंगे, पर यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि कम से कम 20 से 23 मार्क्स के आसपास तो यार आपके परसेंटाइल सेम ही रहने वाले हैं। तो ये जो डिफरेंस है आप चाहते हो ना, अगर कोई स्टूडेंट जो है कि 92 परसेंटाइल पे और वो 99 परसेंटाइल पे जाना चाहता है तो आप खुद ही डिफरेंस यहाँ पे जो है कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो और भी जो है कुछ चीजें मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि ओवरऑल टफनेस का जो पेपर था ना वो भी आपका जून से जुलाई अटेम्प्ट में बढ़ गया था। तो सेम चीज जो है हम 2023 में भी देखेंगे, ठीक है। कहीं ना कहीं आपका जो अभी अटेम्प्ट्स में पेपर आए हैं आपको समझ में आ रहा होगा कि जैसे जैसे शिफ्ट बढ़ते जा रही है थोड़ी थोड़ी टफनेस बढ़ती है, एंड सेकंड अटेम्प्ट में भी ये टफनेस जरूर बढ़ेगी। तो यहाँ पे आपको आपकी प्रिपरेशन को भी जो है थोड़ा और अच्छे लेवल पे ले जाना पड़ेगा।
और देखो एक और चीज है कि एक अच्छे स्कोर लाने के बावजूद भी जो है चांसेस रह सकते हैं कि आपके लोअर परसेंटाइल बने। ये चीज तो अभी डेटा से ही दिख रही होगी। कई स्टूडेंट्स को लग रहा होगा कि अगर हम जो है जून शिफ्ट की मतलब फर्स्ट शिफ्ट की बात करें तो 146 तो एक बहुत अच्छा स्कोर है, लेकिन यहाँ पे आपके केवल 96 परसेंटाइल के आसपास बन रहे थे सेकंड शिफ्ट में। तो यही चीज होती है, आपको शायद जो स्कोर आप सोच रहे हो उससे भी काफी बेहतर स्कोर लाना पड़ेगा अगर आपको एक अच्छे परसेंटाइल चाहिए। एंड यहाँ पे जो है पेपर भी धीमे धीमे कॉम्पिटेटिव हो जाता है, क्योंकि यार स्टूडेंट्स को प्रिपरेशन के लिए टाइम मिलता है। तो जिन भी स्टूडेंट्स जैसे कि अभी ड्रॉपर्स होंगे उनका शायद सिलेबस उतने अच्छे से कंप्लीट नहीं हो पाया होगा क्योंकि उन्हें बहुत कम टाइम मिला था, तो अब उनके पास भी सफिशिएंट टाइम होगा क्योंकि उनका बोर्ड्स नहीं है। तो ये चीजें रहती है जो कि कंपटीशन को थोड़ा बढ़ाती है। तो इन सब चीजों से डरो मत, लेकिन यार हर एक फैक्टर को जो है दिमाग में लगा के चलो कि भाई हमें कितना ज्यादा स्कोर यहाँ पे बूस्ट करने की जरूरत है। अब अगर हम बात करें कि क्या ये टास्क बहुत इजी है, तो ऐसा तो नहीं है। दिख रहा है आपको कि जो जंप हमें चाहिए वो काफी ज्यादा मुश्किल है, लेकिन आप जो है इस चीज को डेफिनेटली जो है अचीव कर सकते हो। पिछले साल भी कई स्टूडेंट्स ने ये चीज अचीव करी थी, जो उनके परसेंटाइल थे कुछ स्टूडेंट्स के 72 80 के आसपास थे, वो जो है इसको ले जाके 96 97 तक ले गए थे, और जिनका जो है थोड़ा और बेहतर था उन्होंने और भी हाई, हायर परसेंटाइल तक ले गए थे। तो ये जंप डेफिनेटली पॉसिबल है, लेकिन कुछ ही बच्चे कर पाते। और अगर आप जो है उस कैटेगरी में लाई करना चाहते हो तो यार आपको जो है प्रॉपर तरीके से एफर्ट्स यहाँ पे डालने होंगे। अब देखो कुछ चीजें हम देखते हैं कि यार फर्स्ट अटेम्प्ट से जो है हमें क्या सीखने को मिल रहा है। देखो फिजिक्स जो है आपका इजी आ रहा है, ये चीज हम जो है पिछले कुछ सालों से देख ही रहे। 2021 के पेपर्स उठा लो, 22 के पेपर्स उठा लो, यहाँ पे भी जो है आपके पेपर्स जो है इजी आ रहे थे, और अभी भी जो है हमें फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो इस बार के अगर सारे शिफ्ट्स का एनालिसिस करें तो काफी हद तक मतलब 40 टू 50% क्वेश्चन हम कह सकते हैं कि डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड थे, और कुछ कुछ का लेवल तो काफी ज्यादा कम था, स्टूडेंट्स को बस एक सिंपल से फॉर्मूले में वैल्यू डालनी थी और आंसर आ जाता। एंड 60 टू 70% जो आपके क्वेश्चंस थे वो डायरेक्टली आपके पीवाईक्यूज के बेसिस पे पूछे गए थे। तो क्लियरली समझ में आ रहा है कि फॉर्मूलाज एंड पीवाईक्यूज आपके बहुत ज्यादा यूजफुल है। तो यहाँ पे जो है सबसे बड़ी टिप मेरी ये रहेगी आपके लिए कि आपको सारे फॉर्मूलेस जितने भी है ना बहुत अच्छे से याद कर लेना सबसे पहले, क्योंकि कई स्टूडेंट्स के साथ ये होता है एग्जाम हॉल में उन्हें फॉर्मूलेस याद ही नहीं रहते। और जो हर एक फॉर्मूला आप याद कर रहे हो उसको एक तो सॉल्ड एग्जाम्पल के थ्रू समझो कि आखिर उसका एप्लीकेशन क्या होता है, ठीक है। जैसे कि डॉपलर्स इफेक्ट है तो उसमें जो है आप JEE Mains के जितने भी पुराने क्वेश्चंस उठा लो ना तो बहुत ज्यादा उन्होंने खेला नहीं है, सिंपल सा फॉर्मूला यूज आपसे करवाया है। तो थोड़े बहुत एग्जांपल्स रहते हैं डॉपलर्स इफेक्ट के, वो अगर आपने अच्छे से देख लिया, आपने समझ लिया कि इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, तो वही क्वेश्चन आपसे जो है एग्जाम में पूछा जाएगा। और सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि सारे पीवाईक्यूज 2020 से लेकर 22 तक के आप कर लो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ 10-10 साल पुराने लगाओ, इतने भी अगर लगा लेते हो ना, इनमें भी भाई मल्टीपल शिफ्ट्स हुई थी।
अगर इतना लगा लेते हो तो एक अच्छा स्कोर आपका फिजिक्स में डेफिनेटली आ सकता है। बस गिवन दैट कि आप ये नहीं है कि हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन को रेफर कर रहे हो, कुछ क्वेश्चन के लिए कर रहे हो समझ में आ रहा है, लेकिन ज्यादा क्वेश्चन के लिए अगर रेफर करना पड़ रहा है तो कहीं ना कहीं आपके कॉन्सेप्ट्स वीक है। तो कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करो, फिर पीवाईक्यूज को सॉल्व करो। अगर आपसे जो है 70 टू 80% पीवाईक्यूज खुद से बनने लग गए तो भाई पेपर में एक अच्छा स्कोर लाने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता। अब बात करते हैं हम केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री में अगर हम देखें अभी के ट्रेंड से तो 60 टू 70% पेपर जो है आपका एनसीईआरटी से आ रहा है, और इनऑर्गेनिक में तो कह सकते हो 90% पेपर वहीं से आ रहा है। एक आध क्वेश्चन को हटा दो तो ऐसा रहता है कि भाई इनऑर्गेनिक में लाइन बाय लाइन जो है क्वेश्चन उठ के आ रहे हैं, और, और जो आपके लास्ट के चैप्टर्स हो जाते हैं बायोमोलिक्यूल्स, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, यहाँ से भी लाइन से जो है आपके क्वेश्चन उठ के आ रहे हैं। और 50 टू 60% पेपर आप कह सकते हो पीवाईक्यूज वाला है। तो भाई जब ये जो है इससे हमें ये चीज समझ में आ रही है कि एनसीईआरटी कितनी इंपॉर्टेंट है, तो कम से कम दो बार जो है पढ़ने का टारगेट रखोगे अगर सेकंड अटेम्प्ट के पहले तो बहुत ही ज्यादा अच्छा होगा। लेकिन जिन भी स्टूडेंट्स का मान लो अभी बोर्ड है, ठीक है, थोड़ा बहुत आपको बोर्ड में भी टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, तो कम से कम एक बार तो पढ़ने का टारगेट रख लो। एक बार अगर शिद्दत से पढ़ लेते हो एनसीईआरटी तो बहुत सारी चीजें याद हो जाएगी। कुछ शॉर्ट नोट्स भी प्रिपेयर कर लेना जिसके अंदर सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है आप नोट डाउन कर लो, तो ये चीज आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगी। जितनी आपकी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है उनको भी एक पेज पे लिख लो, कहीं दीवार पे चिपका दो, रोज नजर पड़ेगी तो अपने आप याद भी हो जाएगी, ठीक है, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक दोनों ही केस में। और जितने फॉर्मूलाज है ना फिजिकल केमिस्ट्री के वो अच्छे से याद कर लेना। फिजिकल केमिस्ट्री में कुछ क्वेश्चंस थोड़े से आपके घुमावदार रहते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस डायरेक्ट भी रहते हैं, तो अगर फॉर्मूलेस याद रहेंगे ना तो काफी क्वेश्चंस जो है आप कर सकते हो, स्पेशली जो आपके न्यूमेरिकल टाइप में पूछे जाते हैं। और जितने पीवाईक्यूज है 2020 से लेकर 22 तक वो तो करने ही करने, क्योंकि हमें पीवाईक्यूज का इंपॉर्टेंस समझ में आ रहा है। आपने अगर पेपर दिया है, जिन भी स्टूडेंट्स ने पिछले 3 साल के पेपर लगाए होंगे उनको समझ में आ रहा होगा कि कितने कॉन्सेप्ट्स उनके क्लियर हो गए थे उस टाइम पे ही। अब मैथ्स की अगर बात करें जो कि स्टूडेंट्स को सबसे ज्यादा टफ पड़ता है, तो देखो 2022 के पेपर से कंपैरिजन करें ना तो मैथ्स भाई रिलेटिवली इजी आ रहा है। अब इजी वर्ड से ये मत सोचना भैया ने क्या बोल दिया भाई, इजी तो आ ही नहीं रहा पेपर। 2022 के पेपर्स के कंपैरिजन में बात कर रहा हूँ, उसका लेवल आप देख ही चुके होंगे कि थोड़ा सा यार आपका हाई चला गया था। भाई 2022 के पेपर में आपकी डिफिकल्ट शिफ्ट पे 18 नंबर पे 90 परसेंटाइल बन रहे थे, तो इससे तो यार समझ में आ रहा है कि पेपर टफ थे। बट अभी ये चीज नहीं होगी, ठीक है, इतने कम मार्क्स पे तो नहीं बनेगा। तो यानी कि हमें समझ में आ रहा है कि रिलेटिवली आपका इजी था, और हम समवॉट कह सकते हैं कि 2020 एंड 2021 के पेपर्स के आसपास जो है आपको पेपर दिख रहा है। और इस बार मतलब ये कह सकते हो कि 8 से 10 क्वेश्चन जो है डुएबल थे अगर आपकी मॉडरेट शिफ्ट की बात करें, डिफिकल्ट में थोड़े से और कम क्वेश्चन हो जाते, ठीक है। और यहाँ पे आपके जो 30 टू 40% क्वेश्चन थे ना वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है पीवाईक्यूज के बेसिस पे पूछे गए थे। कुछ क्वेश्चन तो मतलब ऐसे देखने को मिले थे कि वैल्यूज थोड़ा बहुत चेंज करके जो है आपसे पूछे गए, तो इस टाइप के क्वेश्चंस जो है हमसे अटेम्प्ट हो जाने चाहिए अगर आपने पीवाईक्यूज करे तो। इससे समझ में आ रहा है पीवाईक्यूज का भी इंपॉर्टेंस है मैथ्स में भी। और पेपर जो है ना वो लेंदी आ रहे हैं, ठीक है, टफ उतने ज्यादा हम नहीं कह सकते एक दो शिफ्ट को छोड़कर, बाकी इसमें लेंदी आ रहे हैं। तो लेंदी का क्या मतलब होता है कि कहीं ना कहीं हमारी स्पीड अभी उतनी अच्छी नहीं है और थोड़ी आपको स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। तो मेन जो है मैथ्स सेक्शन का यही रोल रहता है कि फिजिक्स केमिस्ट्री में हमारी इतनी अच्छी स्पीड हो ताकि हम मैथ्स के लिए टाइम सेव कर पाए और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाए। अब यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, तो देखिए आपको ज्यादा से ज्यादा फोकस करना होगा क्वेश्चन सॉल्विंग में विद प्रॉपर टाइमर, ताकि आप अपनी स्पीड को एक अच्छा खासा बूस्ट दे पाओ। और जितने पीवाईक्यूज है ना 2020 से लेकर 2022 के, वो मैथ्स में भी कर लो, बहुत हद तक आपको चीजें समझ में आएगी। 2022 के भला ही टफ हो, लेकिन आपको ये समझ में आएगा कि भाई जब क्वेश्चन इतने ज्यादा लेंदी रहते तो हमें कौन से क्वेश्चंस को छोड़ना चाहिए, ये चीज हमें जो है सीखने में आ जाती है। मैथ्स का सेक्शन ऐसा है ना कि यहाँ पे जरूरी है क्वेश्चंस को छोड़ना, कौन से क्वेश्चंस को हमें छोड़ देना चाहिए। वो क्वेश्चंस अगर मेजोरिटी जनता छोड़ेगी तो हम अटेम्प्ट करके क्या उखाड़ लेंगे। हम हाँ अगर अटेम्प्ट करते तो एक अच्छी रैंक जरूर आ सकती है, लेकिन अगर आप एक एवरेज कैटेगरी में लाई करते हो तो आपको ऐसे क्वेश्चंस को सिलेक्ट करना चाहिए जो आपको ईजी नंबर दिला दे, तब आपका एक अच्छा परसेंटाइल बन सकता है। अब देखिए मैथ्स सेक्शन जिस हिसाब से आ रहा है उसके लिए हमने यहाँ पे आपके लिए कोर्स भी प्रिपेयर किया है, JEE Mains 2023 maths smart course, जहां पे क्वेश्चंस डायरेक्टली सेशन से पूछे जा रहे हैं, क्योंकि हमने भी यहाँ पे जो है प्रीवियस ईयर के पेपर का एनालिसिस किया था और यहाँ पे जो शॉर्ट ट्रिक्स बताई गई है वो स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा हेल्प करी, ठीक है, कि क्वेश्चंस को किस तरीके से और जल्दी अप्रोच कर सकते हैं। तो सेकंड अटेम्प्ट के लिए कोर्स आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल साबित हो सकता है, जो कि हमारी वेबसाइट 10qchallenge.in पे अवेलेबल है, तो आप इसे जरूर से चेक कर सकते हैं। बाकी अगर कोर्स से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो इस गिवन नंबर पे आप जो है कॉन्टेक्ट भी कर सकते हैं। अब देखिए एक डिटेल्ड एनालिसिस हम जरूर लेके आएंगे आपके लिए, जैसे ही आपके फर्स्ट अटेम्प्ट के सारे शिफ्ट्स यहाँ पे खत्म हो जाते हैं तो आपको एक क्लियर पिक्चर मिल जाएगी कि आपके हाई वेटेज टॉपिक्स कौन-कौन से थे, देन यहाँ पे आपके जो है कौन से इजी स्कोरिंग थे, तो इससे और आपको जो है प्रिपरेशन में हेल्प होगी, ठीक है। तो वो चीज जो है अपन बाद में लाएंगे, लेकिन अभी जितने पॉइंट्स मैंने तीनों सब्जेक्ट के लिए बोले कम से कम उनको इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर दो अभी से, ठीक है ना। पीवाईक्यूज करना है, फॉर्मुलेस कहाँ कहाँ पे ध्यान रखना है, वो चीज आपको अच्छे से करनी है। और एक और चीज जो है कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना कि आप कितने मार्क्स जो है एक्सपेक्ट कर रहे हो फर्स्ट अटेम्प्ट में और आपका टारगेट क्या है सेकंड अटेम्प्ट के लिए, मतलब कितना जंप आप यहां से दिखा सकते हो। मानता हूं कि ये जंप थोड़ी सी मुश्किल रहेगी और जो भी क्लास ट्वेल्थ वाले उनके लिए तो यार अभी बोर्ड्स के साथ मैनेज करना है, लेकिन हर साल स्टूडेंट्स ये चीज करते हैं और आप भी डेफिनेटली कर सकते हो। प्रॉपर तरीके से अपना अगर टाइम मैनेज करोगे तो ये चीज जो है पॉसिबल है। तो होपफुली यार ये वीडियो से आपको एक क्लियर पिक्चर मिली होगी कि सेकंड अटेम्प्ट के लिए किस तरीके से प्रिपरेशन करना है। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.